हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं आपका अंकित सर लेके आ गया हूं नीट के सारे के सारे PYQ को क्वेश्चन को लेकर के। जैसा कि आपको पता है नीट के लिए Previous Year Questions कितने इंपॉर्टेंट होते हैं ये आपसे बेहतर कौन जानता है। तो जितने भी क्वेश्चंस अभी तक पिछले पांच सालों में आए हुए हैं वो सारे के सारे हम वीडियोज में डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का ये हमारा पहला वीडियो है जो कि आपका इलेवेंथ क्लास का पहला chapter some basic concept of chemistry पे है, या हम इसी को मोल कॉन्सेप्ट भी बोलते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं मोल कॉन्सेप्ट के क्वेश्चंस को। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बता देता हूं कि यहां पे आपको लिमिटिंग रिएजेंट, आपको मोल्स, आपको कंसंट्रेशन टर्म्स, स्टोइचियोमेट्री और एम्पिरिकल फॉर्मूला के बारे में पता होना चाहिए। इन क्वेश्चंस को करने से पहले आप क्या करेंगे, वीडियो को पॉज करेंगे ईमानदारी के साथ, और जब वीडियो को पॉज करने के बाद आप खुद से क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। और यदि आपको कहीं भी प्रॉब्लम आती है तब आप वीडियो को पॉज मोड से हटा के देखेंगे। ये आप पूरी और पूरी ईमानदारी के साथ निभाएंगे, आशा करता हूं मैं। तो इसी के साथ मैं आपका वक्त जाया ना करते हुए स्टार्ट करता हूं पहला question some basic concept of chemistry का। लिखा हुआ है which one of the following has maximum number of atoms. ये आपका क्वेश्चन NEET 2020 में आया था। देखो मैं आपको दो तरीके से बताऊंगा, आप डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव अप्रोच से भी क्वेश्चंस को कर सकते थे इस क्वेश्चन को, और आप डायरेक्ट वैल्यू रख के भी आप क्वेश्चन को कर सकते थे। यदि मैं इस क्वेश्चन की बात करूं तो ये आपका एनसीईआरटी का क्वेश्चन नंबर 28 जैसा सेम टू सेम है, बस वहां पे गोल्ड दे दिया था, यहाँ पे सिल्वर ले लिया है, वहां पे क्लोरीन ले लिया था, यहाँ पे ऑक्सीजन ले लिया है, बस थोड़ी सी बस वैल्यूज चेंज है। वहां भी लिथियम था, यहाँ भी लिथियम है। तो चलो अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो आप पहले वीडियो को पॉज करें और क्वेश्चन को सॉल्व करें खुद से। तो देखो यहां पे लिखा हुआ है पहला वन ग्राम ऑफ एजी। तो देखो जब वन ग्राम ऑफ एजी लिखा है यानी सिल्वर, सिल्वर का एटॉमिक मास भी लिखा हुआ है कितना, 108। तो आपको पता है सिंपल सी बात, यदि मैं मोल की बात करूं तो मोल कैसे आते हैं आपके, मोल आते हैं मास अपॉन मोलर मास, ठीक है, यही आता है।
आपको यहाँ पे बताना क्या है, आपको यहाँ पे यही बताना है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स किसमें होंगे, कि पहले ऑप्शन में होंगे या बी में या सी में या डी में। तो पहले मैं आपको एक एक ऑप्शन करके दिखा दूं किस तरीके से आप करेंगे। तो देखो यहाँ पे जब आप मास देखेंगे तो यहाँ पे पहले वाले की यदि मैं बात करूं सिल्वर की, जब हम एक ग्राम सिल्वर सॉलिड लेंगे तब देखो मोल कैसे आएंगे, मोल आपके आएंगे simple mole equal to mass कितना है वन अपॉन मोलर मास कितना है वन हंड्रेड एट, ठीक है। अच्छा, अब मैं यहां पे बात करूं यदि नंबर ऑफ एटम्स की, तो कैसे करोगे आप नंबर ऑफ एटम्स? तो देखो एटम्स की बात करें तो आप सिंपल मोल में किससे मल्टीप्लाई कर दोगे, बोलो एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दोगे। तो एवोगैड्रो नंबर बेटा कितना होता है six point zero two three into ten to the power twenty three. इसको इसी तरीके से रहने दो, ठीक है, इसको इसी तरीके से रहने दो। अब देखो अब यहां पे क्या होगा, ये लिख दिया हमने। अब हमें दूसरे के निकालते हैं बी के। बी में क्या है देखो भाई, बी में क्या दिया हुआ है आपको, ये हमने एटम्स सिल्वर के निकाल लिए। दूसरा दिया मास ऑफ मैग्नीशियम दिया हुआ है कितना, एक ग्राम। तो यहां भी हम मोल निकालते हैं, मोल्स ऑफ मैग्नीशियम। तो मोल निकालेंगे मैग्नीशियम के, वो कितने आएंगे आपके, वो आएंगे सिंपल वन अपॉन मैग्नीशियम का एटॉमिक मास ट्वेंटी फोर, तो कितना हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी फोर। और यदि मैं एटम्स की बात करूंगा मैग्नीशियम के तो कितने आ जाएंगे one by twenty four into Avogadro number, ये आ गया, ठीक है। अच्छा अब देखो तीसरा सी, सी में क्या होगा सिंपल, तो देखो सी में भी यही होगा, वन ग्राम ऑफ ऑक्सीजन दिया हुआ है, तो वन ग्राम ऑफ ऑक्सीजन दिया हुआ है। तो देखो अब यहां पे आप मोल निकालेंगे तो मोल कैसे आएंगे आपके, मोल आएंगे आपके सिंपल मास मतलब वन हो गया, ठीक है, वन ग्राम दिया हुआ है, और मोलर मास क्या हुआ, एक ऑक्सीजन का सिक्सटीन, तो दो ऑक्सीजन कितना हुआ थर्टी टू, तो क्या हो जाएगा वन अपॉन थर्टी टू, ये हो गया। अच्छा अब जैसे ही वन अपॉन थर्टी टू आएगा, अब देखो अब मैं यहाँ पे number of molecules O two दिए गए हैं, ओ टू यानी क्या आपका मॉलिक्यूल है। तो देखो जब मैं मॉलिक्यूल निकालूंगा, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल, तो कितने आएंगे one by thirty two into N N A मतलब कितना six point zero two three into six point zero two three into ten to the power twenty three. भाई देखो कुछ लोग सिक्स पॉइंट जीरो टू टू लेते हैं, तो ऐसा मत बोलना भाई सर गलत बता रहे हैं, नहीं भाई सर भी सही बता रहे हैं। सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री ले लो या सिक्स पॉइंट जीरो टू टू ले लो, बात एक ही है। अब देखो हमने इसके अब मॉलिक्यूल निकाली, अब एटम्स निकालने हैं, तो एटम्स निकालने के लिए अब आप क्या करोगे, आप इसी में क्या कर दोगे, एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई कर दोगे। तो यदि हम बात करें एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल में कितने एटम है बेटा, एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल में दो एटम है। जब एक ऑक्सीजन मॉलिक्यूल में दो एटम है तो आप किससे मल्टीप्लाई कर दोगे बेटा, यहां पे सिंपल एटम में कर दोगे आप देखो किससे कर दोगे, atoms of oxygen one by thirty two into six point zero two three into ten to the power twenty three और इंटू किससे मल्टीप्लाई कर दोगे आप, सिंपल टू से मल्टीप्लाई और कर दोगे। तो देखो ये टू कैंसिल हो जाएगा सिंपल थर्टी थर्टी टू से, तो कितना आएगा सिक्सटीन हो जाएगा। तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ एटम्स आएंगे वो कितने आएंगे, वो आ जाएंगे six point zero two three into ten to the power twenty three divide by sixty, divide by sixteen. ये आ गया आपके, ये क्या आ गया आपके नंबर ऑफ एटम्स आ गए ऑफ ऑक्सीजन के। अब देखो अब फोर्थ बात दी गई है डी ऑप्शन। डी ऑप्शन में देखा जाए तो क्या लिखा हुआ है, डी में लिखा हुआ है वन ग्राम ऑफ लिथियम। लिथियम का एटॉमिक मास कितना होता है बच्चा, सेवन। तो देखो लिथियम का एटॉमिक मास जब सेवन है तो आप लिखोगे मोल इक्वल टू क्या आएगा, मास अपॉन मोलर मास। तो नंबर ऑफ एटम्स कितने आएंगे लिथियम के बेटा, नंबर ऑफ एटम्स आ जाएंगे simple one by seven into यहाँ पे कितना हो जाएगा Avogadro number six point zero two three into ten to the power twenty three. तो ये सिंपल आपके क्या हो गए, लिथियम के नंबर ऑफ एटम्स हो गए। अब देखो बेटा ध्यान समझना यहाँ पे क्या, अब आपको कैसे, अब ये तो हमने सबके निकाल लिए, आपको क्या बताने थे मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स। जब मैक्सिमम नंबर ऑफ एटम्स बताने हैं तो अब आप क्या देखेंगे, देखो ऊपर तो आप देखेंगे डेनोमिनेटर, न्यूमरेटर में सॉरी देखेंगे तो सब जगह वैल्यू सेम है वन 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 और इंटू एवोगैड्रो नंबर, ठीक है। अब अब आप देखो न्यूमरेटर में आपने देख लिया वन वन है, लेकिन डेनोमिनेटर में क्या है, डेनोमिनेटर में जितनी छोटी वैल्यू होगी, जितनी छोटी वैल्यू होगी है ना, तो उस, उतनी तो देखो ए अपॉन बी, जब बी छोटा होगा आपका तो वैल्यू उतनी ज्यादा आएगी। तो आप यदि देखेंगे तो सबसे छोटी वैल्यू डेनोमिनेटर में कहाँ है, तो आप देखेंगे यहां पे है, कहां पे, लिथियम में। तो देखो तो लिथियम के एटम में डेनोमिनेटर में सबसे सबसे कम वैल्यू है, तो इसके जो नंबर ऑफ एटम्स हैं वो सबसे ज्यादा आएंगे, ठीक है। ये बात तो क्लियर हो गई। और आप यहां से भी देख सकते थे, यदि आप देखते तो यहां से भी ये बात देख सकते थे वन ग्राम ऑफ लिथियम यहीं से होगा, आपको ये सब करने की भी जरूरत नहीं थी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चा, सीधा सीधा डी ऑप्शन हो जाएगा। तो इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं तो आपको इस तरीके से हैंडल करना होता है। तो मैं दूसरा मेथड ऐसा बताता हूं ऑप्शन से, यदि आपको ये प्रैक्टिस होती तो ये सब करने की जरूरत ही नहीं थी, वो यहीं पे दिख रहा होता, आप सिंपल एन ए मान लेते इसको, तो N A by one one hundred eight, और यहाँ पे हो जाता आपका N A by twenty four, ठीक है, और यहाँ पे हो जाता आपका एन ए बाई सिक्सटीन, और यहाँ पे हो जाता क्योंकि दो ऑक्सीजन है, ठीक है, तो आप एटॉमिसिटी से मल्टीप्लाई भी करते, और यहाँ पे एन ए बाई सेवन, तो आप डायरेक्ट देख लीजिए सेवन सबसे कम किसमें है, आपका डेनोमिनेटर सेवन है, तो आंसर आपका क्या हो जाता है, डी आंसर हो जाता। तो आप देख सकते हैं कितना आसान क्वेश्चन आया था, वो भी एनसीईआरटी बेस्ड, विद बस वैल्यू सेम नहीं थी दो की, बाकी लिथियम वहां भी आंसर था और यहां भी आंसर है। आप जाके देख सकते हैं एनसीईआरटी का पहले चैप्टर का 28 क्वेश्चन नंबर। तो देखो ये आपको सॉल्यूशन भी दिया हुआ है, सो डोंट वरी। अब इसी के साथ अब हम चलते हैं यहाँ पे दूसरे नंबर ऑफ क्वेश्चन पे। किस पे? दूसरे नंबर ऑफ क्वेश्चन पे। तो दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है समझते हैं। यहाँ पे जो पूछा गया है दूसरा क्वेश्चन वो नीट ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइनटीन में पूछा गया, सिंपल 2019 में पूछा गया है। तो समझो यहाँ पे क्या है, देखो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था, बॉर्न हेबर प्रोसेस। अब बच्चे को यहाँ पे बॉर्न हेबर प्रोसेस ही नहीं पता भाई होती क्या है, तो वो क्वेश्चन कैसे करेगा। तो यहाँ पे देखो नीट जैसे भी क्वेश्चन पूछता है वो सिंपल इसी तरीके से पूछता है, हमें इक्वेशन नहीं बताएगा वो, इक्वेशन हमें पता होनी चाहिए। यदि इक्वेशन पता होगी तो आपके लिए आसान हो जाएगा और इक्वेशन पता नहीं होगी तो आपके लिए टफ हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे सिंपल सा फंडा, जब आपको यहाँ पे Born Haber cycle, the number of moles of hydrogen, dihydrogen molecule, hydrogen molecule required to produce 20 moles of ammonia through Haber process. मतलब ये बोल रहा है जब हमें 20 मोल्स अमोनिया मिल रहा है, ठीक है ना, तो हमें ये बताओ हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स कितने यूज होंगे। तो देखो आप वीडियो को पॉज करो, खुद से क्वेश्चन करो, पहले खुद से करो। अब देखो तो यहां पे N2 plus H2 gives 2NH3, ये बन रहा, मैं इसको बैलेंस कर रहा हूं, पूरा बैलेंस लिख रहा हूं। तो यहाँ पे 3H2 हो गया, रिएक्शन बैलेंस हो गई, नाइट्रोजन 6, नाइट-, नाइट्रोजन 2, नाइट्रोजन 2, हाइड्रोजन 6, हाइड्रोजन 6, सब बैलेंस है। अब देखो यहाँ पे ध्यान समझना, वो यदि हम बात करें यहाँ पे एक मोल नाइट्रोजन से, यदि आपको पता हो ये स्टोइचियोमेट्रिक है कोफिशिएंट सिंपल, ठीक है, mass volume relation, volume volume relation है ना, मोल मोल रिलेशन आपने देखा होगा सिंपल। तो देखो यहाँ पे एक मोल, ये 3 मोल रिएक्ट कर रहा है, तो ये कितना मोल बन रहा है, 2 मोल, बोलो यही बन रहा है, ठीक है। अब मैं ऐसा लिख सकता हूं यहाँ पे, जब मैंने ये 20 मोल बन रहा है तो ये एक बात बताओ, ये कितना लिया होगा बच्चा हमने, ये 10 मोल लिया होगा, ये 10 मोल, और ये कितना लिया होगा, ये 30 मोल लिया होगा, 30 मोल लिया होगा, तब ये कितना मिला होगा हमें, 20 मोल मिला होगा। सिंपल स्टोइचियोमेट्री का क्वेश्चन है, सिंपल किसका है, स्टोइचियोमेट्रिक का क्वेश्चन है और मोल मोल रेशियो वाला क्वेश्चन है। तो देखो यहाँ पे यदि हम यहाँ पे आंसर देखें तो आपका आंसर क्या हो जाएगा बच्चा, सीधा डी ऑप्शन हो जाएगा। कितना आसान क्वेश्चन, आपको ये लिखने की जरूरत भी नहीं थी, यहाँ पे दिख रहा था डायरेक्ट, आप इक्वेशन लिखते, आपको ये 1 मोल, 3 मोल, 2 मोल तो मैं समझाने के लिए, आप डायरेक्ट भी कर सकते, आप 10 मोल, इस, इसके 10 मोल, इसके 30 मोल, इसके 20 मोल बनेंगे, सिंपल। तो आपका आंसर क्या हो गया, आपको हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल, हाइड्रोजन के पूछे गए थे कितने मोल रिक्वायर्ड होंगे, तो 30 मोल होंगे, तो आंसर डी हो गया। देखो यहाँ पे आपको आंसर भी दिया हुआ है, आप यहाँ पे बड़े आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। हाइड्रोजन के कितने तीस मोल, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है जो कि NEET 2018 में पूछा गया था, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन था। समझो यहाँ पे क्या पूछा गया था। यहाँ पे क्वेश्चन था in which case is number of molecules of water is maximum. ये पूछ रहा है number of molecules of water किसमें सबसे ज्यादा मिलेंगे। तो देखो ये भी पहले जैसे ही क्वेश्चन है, बस यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस कर दिया। तो आप क्या क्या करना है, आपको वीडियो पॉज करना है और क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए चलना है। तो देखो यहाँ पे ये देखा जाए तो यदि मैं डेंसिटी ऑफ वाटर याद होनी चाहिए, डेंसिटी ऑफ वाटर जो होती है वो आपकी गिवन होती है वन ग्राम पर एम एल, ठीक है, वन ग्राम पर एम एल होती है, सिंपल सी। तो देखो यहाँ पे यदि मैं बात करूं ए में, ए का मैं यदि निकालूं नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स तो 18 एम एल है, 18 एम एल ऑफ वाटर है, ठीक है। तो यदि आपको पता है डेंसिटी इक्वल टू क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, तो मास निकालने के लिए क्या हो जाएगा, सिंपल डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। तो डेंसिटी कितनी, वन इंटू एटीन, तो मास कितना आ गया वाटर का, 18 ग्राम, ठीक है, कितना आ गया, 18 ग्राम। जब मास 18 ग्राम आ गया तो अब मुझे ये बताओ आप कि यहाँ पे मोल्स कितने हो जाएंगे, मोल्स ऑफ वाटर। यदि मैं मोल्स ऑफ वाटर की बात करूंगा तो अब आप करोगे सिंपल कितने, 18 अपॉन 18, मतलब कितना आ गया 1। कि वाटर का मॉलिक्यूलर मास कितना होता है आपको ही पता है, एच टू ओ का यदि मॉलिक्यूलर मास निकालो टू प्लस सिक्सटीन, ये भी 18 हो जाएगा, तो सिंपल ये आ गए। अच्छा अब मैं इसी में मल्टीप्लाई कर देता हूं, क्या क्या पूछे, number of molecules of water, तो मॉलिक्यूल्स की बात करूंगा, देखो molecules of water equal to कितने हो जाएंगे, वन इंटू एन ए, मतलब one into six point zero two three into ten to the power twenty three, ये हो गया। अब देखो ये तो मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर की बात हमने कर ली, इसमें इतने हैं। अब मैं दूसरे की बात करता हूं ऑप्शन की, जीरो पॉइंट कितना है, वन एट ग्राम ऑफ वाटर। जब zero point one eight gram of water दिया हुआ है तो देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, क्या हो जाएगा यहाँ पे, जीरो पॉइंट मोल कैसे आ जाएंगे, मोल ऑफ वाटर, तो मोल आ जाएंगे zero point one eight divide by eighteen, मतलब कितने हो जाएंगे, ये हो जाएंगे सिंपल वन बाई हंड्रेड, मतलब वन बाई हंड्रेड बोले तो मतलब ये हो गया सिंपल, इतने मोल लिख दो। अब आपको पता है एट यदि मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर की बात करेंगे तो कितने हो जाएंगे, मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर, तो सिंपल एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दो तो कितने आएंगे, six point zero two three into ten to the power twenty three divide by hundred, तो ये ऊपर जाएगा तो कितना होगा, ten to power two minus में हो जाएगा, तो ये सिंपल आ जाए six point zero two three into ten to the power twenty one, इतने आ गए मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर, ठीक है। ये तो बहुत कम है, ये के तो अभी इतने हैं six point zero two three into ten to power twenty three. चलो अब मैं बात करूं सी की, यदि मैं सी की बात करूं तो देखो सी में क्या होगा आपका, सी में दिया हुआ 0.00224 litre of water vapours at 1 atmospheric and 273 kelvin. ठीक है भाई, ये तो उसने सिंपल इतनी वाटर वेपर्स दे दी हैं। चलो मैं बात कर लेता हूँ, यदि वाटर वेपर्स दिए हैं तो देखो वेपर की जब जब बात आएगी तो याद रखना जब हम मोल्स निकालते हैं वेपर के केस में तो एक बात ध्यान रखना, मोल इक्वल टू आएगा आपका simple volume of gas, volume of gas divide by क्या होता है 22.4 लीटर। कितना होता है 22.4 लीटर, वो भी किस पे, एट एस टी पी। किस पे, एट एस टी पी। एस टी पी बोले तो स्टैंडर्ड टेम्परेचर एंड प्रेशर की बात कर रहा हूं। अब देखो यहाँ पे अब क्या होगा, सी की मैं बात कर रहा था तो देखो यहाँ पे मोल कैसे आएंगे, मोल आपके सिंपल आ जाएंगे जीरो पॉइंट कितना है zero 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 two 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 four divide by twenty two point four. ठीक है, ये मोल आ गए। और जैसे ही आपके मोल आएंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ से, मोल कितने आ जाएंगे आपके, ये आएंगे आपके सिंपल वन बाई टेन थाउजेंड, या मैं इसी को लिख सकता हूं one by ten to the power four. तो अब आप ये बताओ मुझे, ये मोल आ गए आपके, मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर कितने हो जाएंगे, molecules of water equal to हो जाएंगे सिंपल, देखो 6.023 into ten to the power twenty three divide by ten to the power four. अब एक बात आओ, ये ten to the power four plus में है, ये ऊपर जाएंगे तो माइनस में होंगे, जब माइनस में होंगे तो कितने हो जाएंगे, ये 19 बचेंगे सिंपल। तो यहाँ पे कितने बचे, ten to the power minus nineteen. देखो एक एक ऑप्शन मैं चेक करके बता रहा हूं, ठीक है, हमें तो दिख रहा है यहां से, आप डायरेक्ट भी देखते तो एक मोल मिल रहा है आपको, दिख रहा है यहाँ पे। देखो यदि मैं ऑप्शन से करता तो 0.18 ग्राम सीधा दिख रहा है वन बाई हंड्रेड टाइम्स, नहीं भाई ये नहीं होगा। इसके देखो ये भी one by ten to the power four times, नहीं भाई ये भी नहीं होगा। ये कितने होंगे ten to power minus three mole, पहले से ही बोल रहा है, ठीक है। तो सबसे ज्यादा जो मोल्स होंगे मैं दिख रहा है इसमें डायरेक्ट ए आंसर ही है, ए आंसर है, लेकिन मैं आपको करके दिखा देता हूं। अब डी में क्या है, डी में यदि देखा जाए तो डी में है ten to the power minus three mole दिए गए और वाटर। तो देखो अब आपको पता है तो मॉलिक्यूल कैसे आ जाएंगे वाटर के, मॉलिक्यूल आएंगे of water simple mole into Avogadro number two three into ten to the power twenty three, तो कितना हो गया ये six point zero two three into ten to the power twenty, ये आ गया। तो अब आप इसको सॉल्व कर लिए आपने तो देख सकते हैं, आप यदि आंसर देखना चाहें तो सबसे ज्यादा जो आ रहे हैं यहाँ पे मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर वो आ रहे हैं आपके 18 एम एल वाटर में। किसमें, 18 एम एल वाटर में। सिंपल ये आंसर हो गया। तो देख सकते हैं आप ये आंसर हो गया। आप इसमें टिक कर देंगे तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा आपका, सिंपल ए ऑप्शन हो जाएगा। तो देखो भाई ए ऑप्शन हो गया।
तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। देखो भाई आपको दोनों मेथड बता दिए, आप यदि प्रैक्टिस करेंगे तो आप डायरेक्ट भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, दिखेगा आपको, लेकिन आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए, आपको इतनी कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो देखो यहाँ पे आपको सिंपल सॉल्यूशन भी दिया हुआ है, सो डोंट वरी, ये आपका सॉल्यूशन भी है, ठीक है। इसी के साथ अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन भी बड़ा मजेदार है, खुद से सॉल्व करो भाई वीडियो को पॉज करके, ठीक है। तो देखो ये क्वेश्चन जो आया है, ये देखा जाए तो NEET 2018 में पूछा गया था, बहुत ही मजेदार क्वेश्चन था, ध्यान समझना। अब देखो यहां पे पूछा क्या गया था, क्या लिखा हुआ है, एक मिक्सचर है of 2.3 ग्राम ऑफ फॉर्मिक एसिड, ठीक है भाई, फॉर्मिक एसिड का एक मिक्सचर है, एंड, एंड 4.5 ग्राम ऑक्जेलिक एसिड, ठीक है, is treated with concentration H two S O four. किससे ट्रीट कर रहे हैं हम, एच टू एस ओ फोर से ट्रीट कर रहे हैं। The evolved gaseous mixture is pass through KOH plates, ठीक है ना, KOH मतलब किससे, फिर हमने जैसी वो रिएक्शन हो गई फिर हमने उस गैस को पास कर दिया KOH प्लेट्स से, ठीक है ना। जैसी प्लेट से पास किया तो फिर वो पूछ रहा है यहाँ पे क्या बचा, जितना रिमेनिंग प्रोडक्ट बचा हुआ है उसको आप ग्राम में बता दो क्या एसटीपी पे बचा हुआ है। तो देखो ध्यान से समझना, बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, बड़ा मजेदार क्वेश्चन है। तो यदि मैं बात करूं जो एच टू एस ओ फोर होता है, सिंपल लॉजिक के लिए मैं बताता हूं, जो एच टू एस ओ फोर होता है ये आपका होता है डिहाइड्रेटिंग एजेंट। कैसा होता है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। डिहाइड्रेटिंग एजेंट मतलब क्या करेगा, जैसे मान लो आपने यहां पे जैसे फॉर्मिक एसिड की रिएक्शन कराई, फॉर्मिक एसिड ले लिया और फॉर्मिक एसिड की रिएक्शन जब आपने एच टू एस ओ फोर से कराई तो ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। जब डिहाइड्रेटिंग एजेंट है तो समझना यहाँ पे, तो ये क्या करेगा, ये इसको कन्वर्ट कर देगा किसमें, CO प्लस सी ओ टू में, यही होगा, सॉरी CO प्लस एच टू ओ में, किसमें, एच टू ओ, है ना, ये हो गया। ये तो गलती नहीं करना, एच टू ओ मिलेगा यहाँ पे वाटर। अब होता क्या है यहाँ पे, यदि मैं यहाँ पे बात करूं इनिशियली, यदि मैं बात करूं, पहले मैं फॉर्मिक एसिड की ही बात कर लेता हूं, तो देखो इसके कितने ग्राम दिए गए थे, 2.3 ग्राम, ठीक है। यदि मैं फॉर्मिक एसिड का मोलर मास निकालूं तो कितना आएगा फॉर्मिक एसिड का मोलर मास, देखो मोलर मास जब आप कैलकुलेट करोगे तो 1 प्लस ट्वेल्व प्लस थर्टी टू प्लस 1, तो कितना हो गया, ये हो गया आपका थर्टी टू प्लस ट्वेल्व मतलब फोर्टी फोर प्लस टू कितना हो गया, 46। तो देखो 46 हो गया। तो आप यदि मोल निकालेंगे तो मोल कितने आएंगे, 2.3 Mass upon molar mass 46 हो गया। समझना यहाँ पे ध्यान से, स्टोइचियोमेट्री क्वेश्चन है, सिंपल। जब इनिशियली मोल इतने थे, कितने थे इनिशियली मोल इतने थे, अब मोल निकाले, अब इनिशियली में इसके क्या है, ये कुछ बने ही नहीं थे, इनिशियल में क्या रिएक्शन स्टार्ट ही नहीं हुई थी। अब रिएक्शन स्टार्ट हुई, जब हमने रिएक्शन स्टार्ट हुई, रिएक्शन कंप्लीट हो गई, जब रिएक्शन कंप्लीट हो गई तो ये मोल्स क्या हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। जब ये मोल्स खत्म हो जाएंगे मतलब ये कितने बनेंगे, यदि हम बात करें, यदि मैं इसको कैलकुलेट कर दूं, देखो कितना आ रहा है ये, ये आएगा आपका 23 टू जा, मतलब सिंपल 46 और 10, मतलब वन बाई ट्वेंटी मोल्स आएंगे। तो ये कितने मिलेंगे आपको, यदि देखा जाए तो सीओ भी कितना मिलेगा भाई, वन बाई ट्वेंटी, एच टू ओ भी कितना मिलेगा, वन बाई ट्वेंटी, ठीक है, ये वन बाई ट्वेंटी, वन बाई ट्वेंटी मिल गए। अब ये देखो केस पहला ले लिया मैंने, किसका, फॉर्मिक एसिड का। देखो ये पता होना चाहिए हमें पहले, इसको फॉर्मिक एसिड बोलते हैं, बच्चों को ये नहीं पता कि फॉर्मिक एसिड किसे बोलते हैं। मैं नाम लिख देता हूं यहाँ पे, इसको बोलते हैं हम फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक एसिड। अब क्या होगा दूसरा, दूसरा समझना, अब दूसरा इसने क्या लिया था, ऑक्जेलिक एसिड, ठीक है ना। तो ऑक्जेलिक एसिड का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका, देखो इसको इस तरीके से लिखते हैं, C double O H, C double O H, ठीक है, ये हो गया ऑक्जेलिक एसिड। अब क्या होता है ऑक्जेलिक एसिड को, मैंने इसकी भी रिएक्शन H two S O four से कराई, जैसे ही H two S O four से कराई, मतलब ये भी कैसा है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट है। जब डिहाइड्रेटिंग एजेंट है तो यहाँ पे क्या मिला आपको, एक तो सीओ मिला, carbon monoxide, carbon dioxide plus H two O, ये मिल गया आपको सिंपल, ठीक है, ये तीनों मिल गए। अब क्या होगा यहाँ पे ध्यान समझना, ये हो गया। अब यदि मैं इसके क्या निकालूं, इसके मैं निकाल रहा हूं यहाँ पे सिंपल से मोल्स। तो मोल्स के लिए आपको पता है कि ये कितने ग्राम लिया था, 4.5 ग्राम लिया था, कितना लिया था, 4.5 ग्राम। यदि 4.5 ग्राम ऑक्जेलिक एसिड लिया है तो मोलर मास की बात करें तो कितना आएगा, ये आएगा सिंपल आपका 2 टाइम्स कर देता हूं मैं, 12 प्लस 16 प्लस 16 प्लस 16 प्लस 1 कितना हो गया, ये हो जाएगा सिंपल आपका 16 12 हो गया आपका 28, 28 और 16 कितना हो गया, 28 16 44 और 1 45, मतलब कितना हो गया ये 90 हो गया, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा 4.5 बाई 90, मतलब यहां भी कितना हो गया 4, इनिशियली मोल्स की यदि मैं बात करूं तो ये हो गया 4.5 डिवाइड बाई 90, ठीक है। और जब ये इनिशियली मोल्स 4.5 डिवाइड बाई 90 हैं तो एक बात बताना मुझे सिंपल सी यहाँ पे, तो क्या हो जाएगा, ये भी जो मोल्स आएंगे ये कितने आएंगे वन बाई ट्वेंटी, ठीक है। अच्छा इनिशियली तो ये जीरो जीरो होंगे, ठीक है, जीरो जीरो होंगे। लेकिन जैसे ही आप ये फाइनली क्या होंगे, जब इनिशियली रिएक्शन स्टार्ट ही नहीं हुई थी, जब रिएक्शन स्टार्ट नहीं हुई तो इसके one by twenty mole as it is पड़े होंगे और प्रोडक्ट कुछ बना नहीं होगा। अब फाइनल की बात की, जब कंप्लीटली रिएक्शन हो गई तो यहाँ पे क्या बचे, यहाँ पे तो कंप्लीटली कंबशन हो गया, तो यहाँ पे क्या बचा वन बाई ट्वेंटी, यहाँ पे कितना बचा one by twenty, one by twenty, ठीक है, ये बचा सिंपल। अब देख सकते हो आप, तो देखो सिंपल इतने मिल गए। अब क्या हुआ, अब हमने इसको क्या किया, अब इवॉल्व जो गैसियस मिक्सचर जो मिला हमें, यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड मिला, यहाँ कार्बन मोनोऑक्साइड और CO2 मिला। अब हमने इसको किससे पास करा दिया, अब हमने इसको पास करा दिया KOH से। इस मिक्सचर को, ये मिक्सचर है गैसियस मिक्सचर, तो हमने जैसे पास कराया किससे, बोलो KOH से, जैसे KOH से पास कराया तो इस KOH ने क्या किया, CO2 को एब्जॉर्ब कर लिया। क्या कर लिया, CO2 को एब्जॉर्ब कर लिया। और जब CO2 को एब्जॉर्ब कर लिया तो मतलब देखा जाए तो बचा क्या, कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, CO2 को एब्जॉर्ब कर लिया, बचा क्या, कार्बन मोनोऑक्साइड। अब जैसे ये कार्बन मोनोऑक्साइड बचा, समझना यहाँ पे, ये तो कार्बन मोनोऑक्साइड बचा। अब हमें इसी की बात करना था, क्या बता पूछ रहा था, weight in gram of the remaining product. Remaining product में क्या बचा, कार्बन मोनोऑक्साइड बचा हुआ है बस। अब CO2 तो चला गया, जो वाटर को नहीं लेंगे यहाँ पे, हम किसको लेंगे, सिंपल अब कार्बन मोनोऑक्साइड को लेंगे, वो तो उसी में पड़ा रहेगा, वाटर जो वाटर है वो उसी में पड़ा रहेगा, उसकी कोई नीड नहीं है। अब देखो तो यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड लिया, तो देखो यदि हम बात करें मोल्स ऑफ CO कितने हैं, देखो पहले वाले में भी वन वन बाई ट्वेंटी मिल रहा है, दूसरे वाले में भी वन बाई ट्वेंटी मिल रहा है। यदि मैं इसका एलसीएम लूंगा तो क्या आएगा, वन बाई टेन आएगा, ठीक है। अच्छा, अब यदि मैं मास ऑफ CO बात करूं, मास ऑफ यही बचा हुआ है क्योंकि CO क्या बचा है, आपको सिंपल बात करें तो CO are left, carbon monoxy carbon monoxide are left, ठीक है। जब कार्बन मोनोऑक्साइड लेफ्ट बचा हुआ है तो सिंपल हम यहाँ पे क्या निकालेंगे, मास ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड क्या हो जाएगा, one by ten into twenty eight, क्योंकि आपको कार्बन मोनोऑक्साइड क्या होता है, सिक्सटीन ऑक्सीजन का हो गया, ट्वेल्व कार्बन का, तो ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट बाई टेन मतलब कितना आ गया, टू पॉइंट एट ग्राम। देखो ये तो सिंपल है क्योंकि आपको पता है जो मास आप निकालते हैं, जो मास आप निकालते हैं वो मास कैसे निकालते हैं, मास निकालते हैं आप मोल इंटू मोल इंटू किससे, बोलो मोलर मास से, ये आप मास निकालते हैं। तो यहाँ पे क्या आ गया, सिंपल 2.8 ग्राम आ गया, तो 2.8 ग्राम रिमेनिंग बचा हुआ था वो आंसर हो गया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो I hope आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। देखो मैं पहले ही बता रहा हूं आपको, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब देखो, अब हम चलते हैं, इसका आंसर भी लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे सी आंसर लिखा हुआ है, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आया था नीट सेकेंड 2016 में। आपको पता है नीट सेकेंड, नीट वन क्या हुआ था, एक्चुअली आपको पता है लीक हो गया था उस टाइम पेपर, तो नीट सेकंड हुआ था, सबसे डिफिकल्ट पेपर था अब तक का देखा जाए। वहां पे ये चीजें भी पूछ ली थी, एमएससी लेवल की क्वेश्चंस भी आ गए थे उस टाइम। तो आई होप आपको क्लियर होगा कि वही आज तक का सबसे डिफिकल्ट पेपर था। फिर उसके बाद इतना डिफिकल्ट नहीं आया। अब तो जो पेपर आ रहे हैं वो आपके सिंपल एनसीईआरटी से आ रहे हैं। और एक बात और ध्यान रख लो, ये पीवाईक्यू बहुत अच्छे से कर लो, बहुत अच्छे से देख रहे हो आप, ठीक है। अब देखो जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, यदि हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, suppose the element X and Y combine to form two compound X by two, ठीक है भाई, उसने बोला एक्स और वाई है वो कंबाइन हो रहे हैं, वो दो कंपाउंड बना रहा है, एक एक्स बाई टू बना रहा है एंड एक बना रहा है एक्स थ्री बाई टू, ठीक है। अब ये बोला when zero point mole of X Y two weigh ten gram, मतलब उसने ये बोला सिंपल एक्स वाई टू का जो ग्राम दिया हुआ वो कितना है, वो टेन ग्राम दिया हुआ है, ठीक है, समझना। और मोल कितने दिए गए हैं, जीरो पॉइंट वन मोल दिए गए हैं, ठीक है। और जो एक्स वाई टू के मोल दिए गए हैं, एक्स वाई टू के जो मोल दिए गए हैं वो कितने हैं, वो हैं आपके जीरो पॉइंट वन मोल, ठीक है। अच्छा, इसी तरीके से देखो X Y two X two Y three भी दिया हुआ है, sorry X three by three, X three by two, तो एक्स थ्री बाई टू की बात की जाए तो सिंपल इसके ग्राम कितने दिए गए हैं, जीरो पॉइंट जीरो फाइव मोल, ठीक है, ये तो मोल हो गए। और ग्राम कितने हैं, इसके ग्राम दिए गए हैं आपको सिंपल नाइन ग्राम। तो देखो इसके जो ग्राम हैं ये तो मोल हो गए, और जो ग्राम दिए गए हैं simple X three by two के वो दिया गया आपको सिंपल नाइन ग्राम, ठीक है। चलो कर लेते हैं क्वेश्चन। आपको क्या निकालना है, एक्स एंड वाई के क्या बताने, एटॉमिक वेट बताने, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, समझो यहाँ पे। तो मोल दिए गए हैं, तो देखो मोल आपको पता है मोल क्या होते हैं, बोलो मोल जो होता है वो क्या होता है, मास अपॉन मोलर मास, समझना। तो यदि मैं बात करूं mole of X Y two की, किसकी बात कर रहा हूं, एक्स वाई टू की बात करूं, तो यहां पे mole of X Y two कितने दिए गए हैं, जीरो पॉइंट वन, और मास कितना दिया हुआ है, यदि मोल हम बात करें यहाँ पे मास दिया हुआ है यहाँ पे सिंपल टेन ग्राम, कितना है टेन ग्राम। अच्छा, यदि मैं मोलर मास की बात करूं तो मोलर मास कैसे आएगा, देखो यदि मोलर मास की बात करें तो ध्यान से समझना, यहाँ पे, यहाँ पे मोलर मास क्या हो जाएगा, sum of atomic weight of each element, यही तो होता है। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे एक्स है तो एक्स हो गया, ठीक है, मास ऑफ एक्स हो गया, मैंने कैपिटल एक्स सिंपल यही रख दिया, ठीक है, कैपिटल एक्स का मास एटॉमिक वेट, ठीक है, प्लस वाई दो है तो हमने टू वाई कर दिया सिंपल, एटॉमिक वेट लिखे हुए हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना, ये एक्स हो गया, ये टू वाई हो गया, ठीक है। इस तरीके से क्या आ जाएगा, एटॉमिक मास आ जाएगा। अब मैं यहाँ पे इक्वेशन लिखा जाए तो यहाँ पे क्या आ जाएगा इक्वेशन सिंपल, यहाँ पे आ जाएगा x plus two y equal to कितना हो जाएगा टेन वाई पॉइंट वन, ठीक है, ये हो गया। अब देखो इसको और मैं सिंप्लीफाई में लिख देता हूं तो ये आ जाएगी equation x plus two y equal to hundred. ये पहली इक्वेशन आ गई आपकी, ठीक है, ये पहली इक्वेशन आ गई कहां से, एक्स बाई टू के फॉर्म से। अब देखो अब हम दूसरी इक्वेशन निकालते हैं। दूसरी इक्वेशन के लिए क्या है, एक्स थ्री बाई टू है, ठीक है, यहाँ पे मोल भी दिए गए हैं और मास भी दिया हुआ है। तो देखो क्या हुआ, आप यहाँ पे जब आप यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे तो ध्यान से देखना क्या आएगा, आप यहाँ पे मोल इक्वल टू सिंपल वही लगाएंगे, मास अपॉन मोलर मास। तो देखो मास अपॉन मोलर मास लगाएंगे तो यहाँ पे जो एक्स थ्री बाई टू के मोल हैं वो कितने हैं, सिमिलरली यदि आप देखेंगे तो वो हो जाएगा सिंपल आपका, देखो zero point zero five equal to mass कितना है nine gram divide by molar mass कैसे आएगा, देखो एक्स थ्री मतलब तीन एक्स है तो इसका एटॉमिक वेट प्लस कितना हो जाएगा बाई टू मतलब दो का सिंपल टू बाई, तो ये देखो इस तरीके से हो गया। अब क्या होगा यहाँ पे nine by three x plus two y, तो आप इसको लिख सकते हैं three x plus two y equal to nine by zero point zero five. एक काम करो हंड्रेड से मल्टीप्लाई हंड्रेड से डिवाइड कर दो। जब आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई हंड्रेड से डिवाइड करोगे तो ये कितना आएगा, देखो मैं यहीं पे सॉल्व करके लिख दे रहा हूँ, नाइन हंड्रेड डिवाइड बाई फाइव ये कितना आएगा वन एट्टी आ जाएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे हंड्रेड से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर रहा हूँ, तो ये जब मैं ओवरऑल अब इक्वेशन लिख देता हूँ, यहाँ से इक्वेशन आ गई three x plus two y equal to ये आ गया सिंपल वन एट्टी, ठीक है। ये इक्वेशन नंबर टू हो गई, वन और टू आ गई। अब आप देखो मैं एक काम कर, क्या कर रहा हूं, अब यहाँ पे हमें सिंपल क्लास टेंथ वाला कॉन्सेप्ट लगाना है, सिंपल एलिमिनेशन मेथड, बस हो जाएगा क्वेश्चन सॉल्व। आपको दो दो अननोन है, दो इक्वेशन है, बस हमें एक को माइनस करना है और सिंपल आपको एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। तो देखो कैसे करेंगे, आप एक काम करो सेकेंड इक्वेशन में फर्स्ट इक्वेशन को माइनस कर दो, तो क्या हो जाएगा, from subtracting from second minus subtracting, ठीक है, सब्सट्रैक्टिंग कर रहे हैं हम, ठीक है ना, कहां से टू माइनस वन से, ठीक है ना, सेकेंड को वन में माइनस करें तो देखो क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे यदि हम बात करें तो क्या लिखा हुआ है, देखो सिंपल यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ three x plus two y equal to one eighty, क्या लिखा हुआ है three x plus two y equal to 180 divide by, sorry minus में क्या करना है, x plus two y equal to hundred, x plus two y equal to hundred. लो भाई ये आ गया, माइनस कर दिया हमने। तो अब यहाँ से जो टू वाई से टू वाई कैंसिल हो गया, थ्री एक्स में से एक्स गया तो टू एक्स, मतलब यहाँ पे कितना बचा एट्टी, तो एक्स इक्वल टू क्या आ गया सिंपल एट्टी अपॉन टू, मतलब कितना आ गया एक्स इक्वल टू आ गया आपका सिंपल फोर्टी। तो आई होप आपको ये बात भी क्लियर हो गई होगी, ठीक है ना। एक्स इक्वल टू फोर्टी आ गया। तो देखो पहला तो वैल्यू आ गया, पहला मॉलिक्यूलर मास तो हमें निकल के आ गया मोलर, है ना। अब देखो यहाँ पे पूछा मॉलिक्यूलर मास तो ये आ गया सिंपल, एक्चुअली मॉलिक्यूलर मास क्या है वो एटॉमिक वेट बोल रहे हैं उन्हीं को, क्या बोल रहे हैं एटॉमिक वेट, मॉलिक्यूलर मास नहीं एटॉमिक वेट। तो एटॉमिक वेट ऑफ एक्स आ गया। तो यदि मैं एटॉमिक वेट ऑफ एक्स की बात करूं तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं atomic weight of X equal to forty, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। अब क्या होगा यहाँ पे, जब एटॉमिक वेट ऑफ एक्स आ गया, अब हम देखते हैं यहाँ पे एटॉमिक वेट ऑफ वाई निकालते हैं। तो एटॉमिक वेट ऑफ वाई के लिए क्या करते हैं, हम एक्स की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते हैं किसी भी इक्वेशन में। मान लो मैंने फर्स्ट इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट कर दी, तो क्या हो जाएगा फर्स्ट इक्वेशन में, put x equal to forty, x equal to forty in equation one, ठीक है। अब जैसे इन इक्वेशन वन में करोगे तो क्या आ जाएगा अब आपका, तो देखो ये आ जाएगा सिंपल यहाँ पे three into forty plus two y equal to one eighty, तो कितना आ गया, ये आ गया one twenty plus two y equal to one eighty, तो टू वाई इक्वल टू कितना आ गया sixty, two y equal to sixty, तो वाई इक्वल टू कितना आ गया थर्टी। तो देखो एटॉमिक वेट ऑफ वाई क्या आ गया थर्टी आ गया। तो देखो यहाँ पे यदि आप आंसर देखोगे तो फोर्टी थर्टी है, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, ए आंसर हो जाएगा सिंपल। तो देख सकते हो इस तरीके से पांच साल क्वेश्चन आए हैं, है ना। देखो आपको ये सॉल्यूशन भी दिया हुआ है, तो हमारा भी ये ऑप्शन आया है और सॉल्यूशन में भी ये आंसर दिया हुआ है। तो आई होप ये क्वेश्चन भी आपको क्लियर हो गया होगा। तो बड़े ही मजेदार क्वेश्चंस थे, आपने भी देखा होगा पिछले पांच सालों में बड़े मजेदार क्वेश्चंस आए हैं और कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं आया जो एक मिनट से ज्यादा ले। आप आसानी से, मैंने तो यहाँ पे एक्सप्लेन किए हैं तो आप देख रहे हो पूरा एक्सप्लेन किया इसलिए मुझे टाइम लग रहा है। आप जब सॉल्व करेंगे तो सिक्सटी सेकेंड तो मैंने बहुत ज्यादा दे दिए हैं, आप सिंपल थर्टी सेकेंड में ही सॉल्व कर लेंगे जब आप खुद से क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो आई होप मेरी बात आपको क्लियर हो रही होगी। यदि आपको फिर भी कहीं प्रॉब्लम आती है तो आप क्या करेंगे, आप सिंपल सा पीछे जाएंगे, वीडियो को फिर से देखेंगे, क्लियर करेंगे कॉन्सेप्ट, फिर आगे बढ़ जाएंगे। जब तक देखते रहेंगे तब तक कि आपको क्लियर ना हो जाए। और दूसरी बात इंपॉर्टेंट कि आपको घबराना नहीं है, बस सिलेक्शन लेना है। क्या लेना? सिलेक्शन। तो सिलेक्शन के लिए PYQ आप जरूर करें और जरूर देखें, और कहीं भी डाउट लगे तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में डाउट पूछ सकते हैं। तो आई होप आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। इसी के साथ ये चैप्टर होता है यहीं पे समाप्त। मिलते हैं अपन इसी प्रकार के नेक्स्ट चैप्टर के PYQ फॉर नीट के लिए। ओके, तो thank you so much, tata, bye bye.